विदान सभा चुनाव में मिली जीत के बाद लगातार भारतिय जनिता पार्टी ने कमलनाथ के गड़ में अपनी पहुँच और पकड मजबूत बनाने की कोशिश की है इस बार ना सिर्फ सांसदी के चुनाव में यहां कमलनाथ परिवार को यानि की नकुलनाथ को मात दी बलकि अभी भी लगातार बीजेपी कमलनाथ के गड़ चिंदवारा में एक्टिव नजर आ रही है अब कमलनाथ की विधान सभा में बीजेपी ने एक नया इतिहास बनाया है पूरा मामला क्या है? आईए जानते हैं पुर्व मुक्यमंत्री कमलनाथ की विधान सभा में भाशपा ने सदस्सिता अभियान में नया किर्तिमान स्थापित किया सदस्यता अभियान में जुला भाजपा की नेतरतों में चिंद्वाडा विधान सभा पूरे देश में सातवे नंबर पर है जबकि प्रदेश में तीसरा ऐसा जुला है जहां भाजपा ने इतने सदस से बनाय हो बतादे इस विधान सभा से कमलनात खुद विधायक है इसके लावा जुला भाजपा अध्यक्षि शेश्राव यादव के नेतरतों में चलाये गए सदस्यता अभियान में 3,43,000 ओनलाइन सदसे और 42,000 ओफलाइन सदसे बनाकर चिंद्वाडा जिला प्रदेश में तीसरे स्थान पर है रविवार से बीजपी ने सक्रिय सदस्यता अभियान शुरू किया इसमें लगभग 2,000 सक्रिय सदसे बनाने का लक्ष रखा गया चिंद्वाडा जिले की 5 विधान सभा में से केवल 1 विधान सभा अमरवाडा में भाजपा की विधायक कमलेश शाह हैं वे भी कॉउंग्रेश से इस्तिफा दे कर भाजपा में शामिल हुए है फिर से चुनाव लड़कर विधायक बने हैं चार विधान सभा में कमलनाथ सहित सभी कॉंग्रस उधायक होने के बाद भी भाजपा ने चिंद्वाडा जिले में किर्तिमान इस्थापित किया है रभीवार को जिला भाजपा अध्यक्ष शेश राव यादव ने सदसिता अभियान की जानकारी दी इस दोरान चिंद्वाडा संसदी शेत्र के सांसद विवेक बंटी साहु को जिला भाजपा अध्यक्ष ने सक्रिय सदसि बनाया और खुद भी सक्रिय सदसि बने इस दोरान पुर्व भाजपा जुला अध्यक्ष पंडित रमेश दुबे, कनही राम रगुवन्शी, अमरवाडा विधायक कमलेश शाह, सदसिता अभियान प्रभारी टीका राम रगुवन्शी, पुर्व विधायक नाथन शाह, भाजपा नेता जोती दहरिया, बंटी प बंटी